hey what's up guys this is Akash from TechnoDefine और गाइस पिछले हफते में अनफॉर्चुनेटली वीडियो नहीं डाल पाया तो सॉरी फॉर्चुनेटली वीडियो नहीं डाल रहा हूँ और कोई फेसकेम नहीं है गेमप्ले के साथ ये वीडियो दे रहा हूँ सॉरी कुछ प्रॉब्लम हो गया था इसल देलीड प्रोग्रमर कर अफ आईडी गेम्स और थे मैं बहां वाहिएन फेस्टीं के गोंभी बांजी जो मंधियो को पहले लाने के लिए फेड रहे थी फिर उसके बाद ऑक पॉपशिय स्कु करके माइफट की कुछ तरह गया है ऑच जान कारमाक न हो पहले इनके बाघा क post पे कहा था and I quote several things over the years made me conclude that at his core Steve didn't think very highly of games and always wished they were as important to his platform as they turn out to be I never took it personally so guys this way is that Steve Jobs was not so happy that he is also dependent on iOS games so it's a really really big thing and guys the other news are here which is a little sad news so guys if you don't know total biscuit so uh john brain sorry john bain uh so guys recently his death is a 33 year old british gaming critic and he was on youtube on his videos so guys he was suffering from cancer and unfortunately his death so it's a really sad thing I watched his videos and guys I have linked to his channel below check and guys our next news is coming from EA so guys EA recently Battlefield 5 trailer out of the day and guys this single player mode is going to be the same and with the same time as Battlefield 1 as well as the game is also playing the same but also guys this is a bit of hate jail because this game is made in World War 2 but guys we all know that Battlefield games कभी भी historically accurate नहीं होते पर फिर भी बहुत लोग जैसे कि उस ट्रेलर पर एक वुमन का इस्तमाल किया गया है और उसको बहुत लोग बहुत गलित तरीके से ले रहे हैं अगली न्यूस आ रहे हैं और आउस्ट्रेलिया से तो गाइस ऑस्ट्रेलिया पर रिसिंड्ली वी हैपी फ्यू गेम का जो है इस क्लासिफिकेशन को रिफ्यूस कर दिया यानि कि इससे पता चलता है कि वी हैपी फ्यू जो है ऑस्ट्रेलिया पर डिलीज नहीं होने पहला है और गाइस इस पर बहुत और गाइस तुम लोग सोच रहे होगी कि हमेशा होता है यह गेम जो है कि किक्स्टार्टर गेम है और गैस इस गेम को लोगो Scientists पहले लिए पहले से विडियो अमुद्रेटर प 1950 को बेर ल्लोगों को पे रहता है तो जैसे कि आस्ट्रेलिया पे यह मैं हो चुका है तो ऑस्ट्रेलिया पर किसी को भी अब यह गेम नहीं मिलने वाला है सो लेट सी की डेवलपर क्या करते है और गाईज आज की आखरी निउस जाने से पहले मैं तुम लोग वो कुछ वीडियोस चेक आउट करने के लिए सजेस्ट करूंगा तो गाईज जो है निंटेंडो स्वीच पर पोकीमॉन का एक नया गेम आ रहा है उसका ट्रेलर मैंने लि प्लेस्टेशन की तरफ से सो गाईज सोनी के अनॉंसमेंट में उनके जो है प्लेस्टेशन हैड जॉन को डेरा ने कहा है कि कोट वी विल यूज दे नेक्स थ्री यर्ज तो प्रिपेर दे नेक्स स्टेप ग्राउच डाउन सो देट वी कैन जंप हायर इन दे फ्यूचर तो उन लोगे लिए अच्छा है जिन्हों ने अभी प्लेस्टेशन 4 को खड़ीदा और गाइस साथे साथ आज की नियूज यही परी खतम हो रही है और तुम लोग इतने दूर तक आ गया हो यह नियूज देखे तो मैं तुम लोगों से यह रिक्रिस्ट करूंगा कि इस कोई भी सवाल है और या फिर इस नियूज के बारे में और भी ज्यादा जानना चाहते हो तो गाइस मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करो और जाने से पहले गाइस इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाना इस वीडियो को शेर करते जाना और अगर इतना कुछ कर रहे हो तो बेल इकन को दबाने में क्या हर्स है गाइज so I will catch you in the next one